Hello दोस्तों, साल का सबसे आखिरी वीडियो और सबसे स्पेशल वीडियो। ये वीडियो स्पेशल इसलिए है दोस्तों कि इसमें मैं मेरी सबसे बेहतरीन टेक्निक, सबसे बेस्ट टेक्निक, मेरा सबसे बड़ा सीक्रेट आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और इसलिए भी ये ख़ास है क्योंकि आज ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर है दोस्तों। जी हाँ, आज आपके स्मार्ट गार्डनर का बर्थडे है, तो थैंक यू दोस्तों। फ़िलहाल आप ये वीडियो देखते रहे, इसमें मैं सारा मेरा सीक्रेट शेयर करूँगा। थोड़ा वीडियो की लेंथ लंबी हो जाएगी बिकॉज मैं डिटेल में डेटा आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों जब शुरू करते हैं, जब मैं गार्डनिंग करना शुरू किया था उस वक्त जो था एक ओल्ड माइंडसेट था कि प्लांट को अगर ग्रो करना है तो ज़मीन में ग्रो करना है, फ्रूट प्लांट जो है ज़मीन में ग्रो होते हैं, वेजीज ग्रो करनी है तो उसके लिए बड़े बड़े पॉट चाहिए और मट्टी का पॉट ही चाहिए, प्लास्टिक के पॉट यूज़ नहीं करते, पॉली बैग यूज़ नहीं करते। तो मैंने क्या किया, जब ये सब सुना तो मैंने इसके पीछे रिसर्च शुरू कर दी, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में जो स्टडी शुरू की और फाइनली जो मुझे डेटा मिला दोस्तों उससे पता चला कि गार्डनिंग तो कुछ और ही चीज़ है और बड़ा मज़ा आने लगा। और जो है मैंने उसी डेटा को यूज़ किया और मैंने वो सारी चीज़ कर दिखाई जो मैंने सोची थी। जैसा आप मेरे वीडियोज़ है आप देखें, ये छोटे-छोटे कप में मैंने टमाटो ग्रो किए हैं, वेजीज ग्रो किए हैं, मेरे बहुत से वीडियो है। मैंने छोटे पॉली बैग में जो है प्लास्टिक के पॉली बैग में ही फ्रूट प्लांट्स ग्रो किए हैं, वो सारी मैक्सिमम सारे फ्रूट्स मैंने ग्रो किए हुए हैं। और इस पर मेरी वीडियोस भी आप देख लें, मैंने सारा डेटा शेयर किया है कि कैसा पॉटिंग सॉइल बनाए, कौन सा फर्टिलाइज़र दे, ऑर्गेनिकली क्या दे, इनऑर्गेनिकली क्या यूज़ करे, आपको हर तरीका बताया है मैंने आपके कहने पे। जो है फ्लावर प्लांट्स भी ग्रो करने शुरू किए, वरना मैं यूजुअली जो है फ्रूट प्लांट्स वेजेस ही ग्रो करता हूँ दोस्तों। तो फ़िलहाल आप लोगों की वजह से मैं सब चीज़ें ग्रो कर रहा हूँ और सब में जो है बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। तो मैं भी चाहता हूँ कि ऐसा डेटा, ऐसी टेक्निक शेयर करूँ कि आप भी हर एक प्लांट को एक्सपर्ट लेवल पे बहुत आसानी से ग्रो करें और उनसे बहुत ज़्यादा यील्ड लें। तो दोस्तों उसकी सबसे बड़ी जो टेक्निक थी जो मुझे पता चली वो ये थी दोस्तों कि अगर हम रूट्स पे ऑक्सीजन डबल कर दे और लीव्स के पास कार्बन डबल कर दे तो उसकी यील्ड जो है वो डबल हो जाती है। यानी अगर मैं आसान भाषा में कहूँ तो अगर आप इसकी जो रूट्स है, जो सॉइल है, वहाँ पे ऑक्सीजन को बढ़ा दे तो दोस्तों प्लांट की जो हेल्थ है वो बहुत अच्छी हो जाती है, प्लांट की एबिलिटी बढ़ जाती है, वो न्यूट्रेंट बड़ी आसानी से ले लेता है और वो छोटे-छोटे स्पेस में ही, छोटी कम जगह में ही जो है अपना सारा काम कर देता है। देखिए छोटे से इसमें बड़े-बड़े प्लांट ग्रो हो गए। रीज़न यही है कि मैंने वो टेक्निक यूज़ की।
तो वो क्या करना है आपको उसके लिए जो है नीचे जो है देखिए जैसे पॉट में क्या होता है, ऊपर की जो तीन इंच की लेयर होती है वहाँ पे ऑक्सीजन लेवल अच्छा होता है। अब जैसा जैसा आप पॉट में डीप लेवल पे नीचे जाए तो ऑक्सीजन लेवल बहुत कम होता है और रूट्स जो है वो पूरी सफोकेट होने लगती है, वहाँ पे पैथोजेंस बढ़ने लगते हैं, जिससे क्या होता है हम कितना भी न्यूट्रिएंट दे, कितना भी फर्टिलाइज़र दे, प्लांट एक हद तक ही बड़ा होता है, उसके बाद प्लांट की कोई ग्रोथ नहीं होती, उनमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग इतनी अच्छी साइज़ की नहीं होती, हो भी जाए तो बहुत कम होती है। तो क्या करना होता है दोस्तों, जैसा देखे ये मेरे प्लांट है, मैंने इसमें करके दिखाया, ये मेरा एक मैंगो का प्लांट है दोस्तों। इसमें जो है देखिए ये ऊपर की जो यहाँ है यहाँ तक ऑक्सीजन लेवल अच्छा होता है, जैसा नीचे जाएंगे वहाँ ऑक्सीजन लेवल बहुत कम होता है। तो मैंने इस पर देखिए पॉली बैग यूज़ करता हूँ, क्ले पॉट आसानी से नहीं मिलते यहाँ पे, तो मैंने पॉली बैग्स को जो है होल कर रखे हैं, प्लास्टिक के पॉट्स भी उनको होल कर रखे हैं। तो क्या होता है इससे नीचे जो है एयर बहुत मिलती है और रूट्स को कार्बन ऑक्सीजन बहुत अच्छा मिलता है, जिससे क्या होता है नीचे की रूट्स हेल्दी रहती है दोस्तों। और बहुत लोग पूछते हैं ऐसा करने से Air pruning होती है। दोस्तों Air pruning एक ऑलरेडी बहुत बड़ा प्रोसेस है, ऐसा नहीं कि हमने होल कर दिया Air pruning होंगी। Air pruning के ऊपर फ़िलहाल किसी दिन डिटेल में वीडियो बताऊंगा। हाँ, बस इतना है कि अगर रूट्स जब पुरानी होती है और उसे एयर लगती है तो नई नई लेटरल रूट्स निकलने लग जाती है, जिससे यील्ड देखे ये ऐसी शुरू होती है। जो नीचे की ही जो बॉटम की रूट्स है वही इतनी ऐसी रूट्स होती है जो प्लांट में जो न्यूट्रेंट बहुत ले जाती है और ऐसा देखिए इतनी ज़्यादा फ्रूटिंग होती है। तो अगर ये प्लांट की आपकी रूट्स हेल्दी हो दोस्तों तो यही जो है यही सब हो देखने मिलेगा आपको, इतनी ज़्यादा फ्रूटिंग होंगी। ये देखिए मैंगोज़ वगैरह ग्रो कर दिए मैंने, फ़िलहाल ये एक मैंगो था, ये मेरा दिल नहीं करा तो मैंने नहीं तोड़ा, बाकी सारे फ्लावर पिंच किए मैं फैब में जो है इनके में जो फ्रूटिंग लूँगा। देखें मेरे ओल्ड ये पिछले साल के मैंगो के प्लांट है जो मेरी पुरानी वीडियोज़ में भी दिखाए कितने हेल्दी है। तो सारे रीज़न यही है दोस्तों कि मैंने नीचे एरिएशन बहुत रखा है, ऑक्सीजन लेवल बहुत अच्छा है इनका, जिससे कोई फंगस वगैरह बीमारी भी नहीं लगती। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों ये है कि जो सॉइल की टेक्निक है, मैंने बहुत सॉफ्ट सॉइल बनाई है। देखिए ऐसा नहीं लोग क्या करते हैं कॉम्पैक्ट सॉइल बनाते हैं फिर उसकी निराई गुड़ाई करना पड़ता है, इसमें मेरे को गुड़ाई की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, एरिएशन बहुत होता है। मैं किस दिन पूरा डेटा एक वीडियो बनाऊंगा कि सबसे एरिएटेड बेस्ट सॉइल कैसे बनाएं। और स्पेशली देखिए मैं टेक्निक यूज़ कर रहा हूँ जो रूट्स जो है नीचे ही बढ़ती है, साइडों में नहीं बढ़ती, उसके लिए ही है। तो मैं सक्सेसफुल हो रहा हूँ, इस पर भी वीडियो बनाऊँगा कि साइडों में रूट्स फैले उसके लिए क्या करना है, वरना क्या होता है लोगों की नीचे ही रूट्स फैलती है और साइडों में जब रूट्स फैले दोस्तों तो उससे भी जो है बहुत अच्छी यील्ड मिलती है, बहुत अच्छी फ्रूटिंग और फ्लावरिंग होती है।
तो देखिए ये मेरे भिंडी के प्लांट है दोस्तों, ओकरा के। देखिए रेयर सीड से ये मुझे गिफ्ट मिली थी और ये देखिए छोटे कप में ही जो है मैंने ग्रो कर दिया है। और ये देखिए मेरा एक ये जो सब पुराने वीडियो में दिखाया था, मेरा अलमांडा का प्लांट है, जो बेल थी ये कप में ही देखिए लगती हुई इतनी ऊपर चले गई। देखिए यहाँ पे सब फ्लावरिंग हुई है, यहाँ पे येलो फ्लावर्स आते हैं इसको। और ये देखिए इतनी हाइट तक गई है, देखिए ऊपर तक छोटे कप में लगी है, जबकि मेरी मोगरा की वाइन मैंने खुद बनाई है छोटा प्लांट लाके। ये चमेली है, रात रानी, बहुत से प्लांट की मैंने वाइन बनाई है जूही। आ, मैं सारा देखिए ये यही टेक्निक यूज़ करता हूँ, छोटे छोटे कप में ही इतनी अच्छी वाइन बन गई है। और ये मैं फ्लावर प्लांट्स भी ग्रो कर रहा हूँ आप लोगों के कहने पे और बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। तो मैं वही टेक्निक आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि आप जो चाहे वो प्लांट ग्रो करें और सब में आपको अच्छा रिजल्ट मिले, एक्सपर्ट लेवल पे मिले। तो देखा दोस्तों आपने कितना आसान है ये, बस आपको क्या करना है कि ये देखिए ये मेरे कुछ और फ्लावर प्लांट जो आप लोगों ने बताया था तो मैंने ग्रो किया, पिटूनिया वगैरह है। और तो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको अवेलेबल है तो क्ले पॉट ले आए, मट्टी के पॉट। उसमें क्या होता है, एयर पास होती है, ठीक है। एयर जब पास होती है तो ऑक्सीजन लेवल अच्छा रहता है। अगर आपके पास क्ले पॉट नहीं है, सीमेंट के पॉट है, सीमेंट के पॉट में क्या इतना एयर पास नहीं होती, उसमें आपको होल करना पड़ेगा नीचे बॉटम पे, साइडों पे। और प्लास्टिक के पॉट है तो वहाँ करें बस। सीमेंट पॉट में ठंडक अच्छी रहती है लेकिन इतना एरिएशन नहीं होता। देखिए ये एरिएशन का ही कमाल है कि मैं कुछ भी इनको देखिए कितना आसानी से ऊपर आ जाते हैं ये। आ, मैं अगर न्यूट्रेंट दूँ तो एक ही न्यूट्रेंट में जो है ये प्लांट रिएक्ट करना शुरू कर देता है। तो ये फैक्टर्स है दोस्तों हेल्दी प्लांट। देखिए रूट्स देखिए कितनी अच्छी अंदर ही अंदर मुड़ रही है और अंदर ही अंदर बढ़ते जा रहा है ये प्लांट। देखिए तो आप भी क्या करें, अब क्या आपके पॉट्स में होल करें दोस्तों। आ, मैं फ़िलहाल ड्रिल यूज़ करता हूँ और कभी कैंडल यूज़ कर लेता हूँ। वैसे तो बहुत से मेथड है। देखिए मैंगो कितना क्यूट लग रहा है। और इससे अच्छा क्या होगा आपके गार्डनिंग में ये सब देखने मिले आपको आपके गार्डन में। तो, तो दोस्तों वो आप बहुत से टेक्निक है, फ़िलहाल गूगल पे हज़ारों वीडियो पड़ी है कि पॉट में हॉल कैसा करें, आप देख ले और वो टेक्निक यूज़ करें। तो देखिए और ये बेर है, मैं बहुत हार्वेस्ट कर चुका हूँ और भी लगे हुए हैं, बहुत पुराने प्लांट है। देखिए सारे जो है रिज़ल्ट मुझे जो है इसी टेक्निक से मिलता है कि मेरी रूट्स फ़िलहाल हेल्दी रहती है, मुझे कोई फंगीसाइड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर मुझे जो नए प्लांट होते कभी कुछ गड़बड़ हो जाती है, बारिश में ही मुझे फंगीसाइड यूज़ करना पड़ा, वरना देखिए ये चीकू, वरना मेरे को कभी यूज़ नहीं करना पड़ता।
और वो सब मैं सॉइल वगैरह में फंगीसाइड ये सब बिल्कुल यूज़ नहीं करता दोस्तों, वो सब पता नहीं कहाँ से नहीं नहीं वो जब लाए हुए हैं, बट ऐसा नहीं होता दोस्तों। गार्डनिंग में क्या होता है, बैड फंगस होते हैं, गुड फंगस होते हैं, वो फंगीसाइड यूज़ करते हैं तो सबको किल करता है। जैसे डब्ल्यू डी सी है, ट्राइकोडर्मा, ये सब बहुत अच्छे फंगीसाइड है, मतलब प्लांट की हेल्थ को अलग ही लेवल पे ले जाते हैं। फिलहाल New year में इन सारे टॉपिक पे आपके साथ मैं बात करूँगा, वीडियो बनाऊँगा। मैं ज़्यादातर वो वीडियो नहीं बनाऊँगा कि how to grow this and how to grow that, वो तो बहुत सी how to care this plant, ये बहुत सी वीडियो आपको मिल जाती है। मैं ऐसी वीडियो बनाऊँगा कि आपको जो है बहुत अच्छा डेटा मिले उससे और आप कोई भी प्लांट ग्रो करे। देखें मेरा एक हाइड्रोपोनिकली मैंने छोटा सी एक ये मेरा प्लांट ग्रो किया था दोस्तों तुलसी का। देखे मैंने बहुत कम पानी रखा है और मैक्सिमम हिस्सा जो है मैंने एयर के लिए छोड़ा है। हाइड्रोपोनिक में, एक्वापोनिक में इसीलिए एयर पंप लगाते हैं, स्पेस छोड़ते हैं ताकि जो है इसमें एरिएशन अच्छा हो, ऑक्सीजन ज़्यादा मिले। और देखिए ये छोटा सी नन्ना प्लांट है, अभी इसमें कितने फ्लावरिंग हुई है। अब मैंने पिंच कर दूंगा तो ये तुलसी का प्लांट वैसे ही लंबा होता जाएगा। तो आप भी दोस्तों इसी तरह ये टेक्निक मेरी ज़रूर यूज़ करें, Smart Gardening करें। आप भी जैसा चाहते हैं वैसे ही गार्डनिंग करें, जैसा मैंने चाहा मैंने वो सब कुछ कर दिखाया दोस्तों। आप, मैं भी चाहता हूँ आप भी जिस तरह चाहते हैं वैसा गार्डनिंग प्लांट्स लगाए। आपको इंडोर ग्रो करना है इंडोर ग्रो करें। मैं भी इंडोर प्लांट ग्रो कर रहा हूँ फिलहाल, उन सब पे मेरी वीडियो आने वाली है, मैं बनाऊँगा दोस्तों। तो दोस्तों बने रहे आप Smart Gardening के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक करें और कुछ भी बात हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। Wish you a very happy new year दोस्तों, और नए मिलते हैं New year में नए नए वीडियोस के साथ में। Thank you, thanks for watching.